रामपुर सीढ़ी गाँव में प्राकृतिक आपदा के कारण दर्जनों मकान मालिकों को मुआवजा देने, पुनर्विस्थापित करने, बस्ती के चारों ओर आरसीसी दीवारें डंगे लगवाने बारे DC पंचकुला को पार्षद ने सौंपा ज्ञापन पत्र। नगर परिषद कालका पिंजौर वार्ड नंबर 18 की महिला पार्षद सीमा देवी ने शुक्रवार को बताया कि वार्ड नंबर 18 के अंतर्गत रामपुर सीढ़ी बस्ती में अधिकतर आबादी अनुसूचित जाति वाल्मीकि लोगों की है, जो कि गरीब परिवार से संबंध रखते हैं और यह कई सालों से यहाँ रह रहे हैं। पार्षद सीमा देवी ने बताया कि पिछले वर्ष भयंकर बारिश के चलते वार्ड के अंतर्गत पड़ने वाले रामपुर सुड़ी गाँव के लोगों का भारी नुकसान हुआ था। सरकारी गलियाँ नाले टूट चुके थे, जिसके चलते कई बार सरकारी दफ्तरों को भी लेटर दिए जा चुके हैं। वार्ड की पार्षद सीमा देवी ने बताया कि प्राकृतिक आपदा भयानक त्रासदी होने के कारण बार बार लेटर देने के बावजूद भी विभाग द्वारा कोई कार्रवाई नहीं की गई, न ही बाढ़ प्रभावित लोगों को कोई भी सुविधा मुआवजा नहीं दिया गया, न ही अभी तक कोई मरम्मत का कार्य शुरू किया गया है। चल जिसके चलते कॉलोनी में जीवन बद से बदतर होता जा रहा है। महिलाएं बच्चे खुले आसमान के नीचे रहने को मजबूर हैं, जिसके चलते कोई भी अनहोनी घटना अपना रूप ले सकती है। वार्ड की पार्षद ने लोगों की तरफ से बताया कि भयानक त्रासदी से गाँव वालों को खतरा मंडराया हुआ है और लोग डर के साए में जीने को मजबूर हैं। वार्ड की पार्षद सीमा देवी ने बताया कि आने वाले समय में फिर बरसात आने वाली है। बरसातों से पहले डंगे नहीं लगे तो पानी के बहाव फिर से भयानक त्रासदी का रूप ले सकती है, जिससे ज़्यादातर जान माल का नुकसान फिर से हो सकता है। वार्ड नंबर अठारह की पार्षद सीमा देवी ने DC पंचकुला को दिए ज्ञापन पत्र में बताया कि वार्ड नंबर अठारह में गलियाँ, नाले, मकान, घर तहस नहस हैं। तुरंत प्रभाव से युद्ध स्तर पर ठीक प्रभावित लोगों को मुआवजा राशि देने और उन्हें पुनर्विस्थापित करने और बची हुई बस्ती के चारों तरफ आरसीसी दीवारें लगवाने, डंगे लगवाने और लोगों को छत मिल सके और खाने को रोटी मिल सके, ये मांग पत्र ज्ञापन पत्र में कहा गया है और बरसातों से पहले यहाँ काम शुरू करवाने की मांग पर जोर दिया है।